नमस्कार प्रिय दर्शकों, आप सभी का स्वागत है। आप सब कैसे हैं? मुझे आशा है आप लोग कुशल मंगल से होंगे, स्वस्थ होंगे, प्रसन्न होंगे, मस्त होंगे। आज हम बात करेंगे वृश्चिक लग्न और वृश्चिक राशि के जातकों के लिए महालक्ष्मी वर्ष कैसा जाएगा। विषय पे जाने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आप अपने मित्रों को भी शेयर करें ताकि यह महालक्ष्मी वर्ष कैसा रहेगा जन जन तक पहुंचे। अब चलते हैं अपने विषय पे। महालक्ष्मी वर्ष वृश्चिक लग्न और वृश्चिक राशि के जातकों के लिए कैसा रहेगा। जहां पर मंगल का मेष लग्न लग्न क्रोध और गुस्सा है, ऊर्जा है, छत्री है, वहीं मंगल यहाँ ब्राह्मण है, ज्ञान है, संस्कार है, कुछ सीखने की चाह, कुछ सिखाने की चाह। मंगल का यह लग्न गुस्से से नहीं, दिमाग से अपने दुश्मन को हरा देता है। इनके कोई बाहरी दुश्मन नहीं होते, यह हमेशा अपने करीबी लोग खून के रिश्ते से ही दुखी रहते हैं। धन की स्थिति इनकी ठीक रहती है, जल्दी खाते हैं और गुस्से में के में गुस्से में बदले की भावना से दूसरे को धोखा भी जल्दी देते हैं। अपने दुश्मन को कभी भूलने भूलते नहीं हैं, वो याद रखते हैं। वृश्चिक राशि वृश्चिक लग्न वाले, जब उसके शत्रु का मौका मिलेगा, जब मौका मिलेगा तभी वो अपने दुश्मनी का बदला लेने का सोचेगा।
इसी महालक्ष्मी वर्ष में आपकी धन की स्थिति ऊपर नीचे रहेगी, फिर भी आपकी जरूरत पूरी होगी। समय के साथ साथ यह वर्ष आपके खर्च आपको बहुत तंग करेंगे। अचानक ही कोई ना कोई खर्चा आपके सर पर खड़ा हो जाएगा और आपका धन आपके पास रुकेगा नहीं, जैसे आएगा वैसे आपके पास से चला जाएगा। इस वर्ष आपके धन को जोड़ने में परेशानी महसूस होगी। व्यापारी वर्ग इस साल अपने काम को लेकर विशेष भाग दौड़ में रहेंगे। उनके नौकर से उनको परेशानी महसूस होगी। नौकरी पैसा के जातकों जहां नौकरी कर रहे हैं वहां अपने रिश्ते अच्छे रखें। आपको वैसे इस वर्ष छोटी मोटी तरक्की के योग बनेंगे, लेकिन हो सकता है इसके साथ आपके ट्रांसफर के योग भी बनेंगे। आपको इस साल कोई लोन न <clears throat> loan या पैसा भी बाहर से उधार लेना पड़ सकता है अपने कारोबार को आगे लेकर जाने में। शिक्षा के क्षेत्र में आपको इस साल मेहनत बहुत करनी होगी। आप भाग्य के भरोसे यह सोचकर कि सब अपने आप सब अच्छा हो जाएगा, नहीं चलेगा। हर सब्जेक्ट को बहुत बारीकी से आपको पढ़ना होगा, तभी आपको सफलता हासिल होगी। आपका वैवाहिक जीवन अच्छा रहेगा। आपका जीवन साथी आपके सुख दुख में आपकी भरपूर मदद करेंगे करेगा। परिवार भी आपको सहयोग करेंगे। सेहत आपकी उस वर्ष न अच्छी रहे, रहेगी न बुरी। सामान्य तौर पर छोटी मोटी बीमारी को छोड़कर कोई बड़ी परेशानी आपको नहीं आएगी। और उपाय के तौर पे हनुमान चालीसा हनुमान चालीसा सुंदरकांड का पाठ करें और शनिवार के दिन पीपल वृक्ष में जल चढ़ाएं। शिव दरबार में, शिवालय में जरूर जाएं, वहां अभिषेक करें, इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। इसी यहीं पे मैं विराम देता हूं अपनी वाणी को। आपका दिन मंगलमय हो, स्वस्थ रहिए, प्रसन्न रहिए, मस्त रहिए। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबा दें और ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने मित्रों को भी शेयर करें। प्रेम से बोलिए राधे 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 राधे।